जीवन में जिस दिन आप ये समझ गए कि आपकी हार और जीत के लिए आप स्वयम ही जम्मेदार हैं, उस दिन आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। पूजा करते हो तो विश्वास करना सीखो, बोलने से पहले सुनना सीखो, खर्च करने से पहले कमाना सीखो, हार मानने से पहले फिर से कोशिश करना सीखो, विश्टे बनाने से पहले निभाना सीखो, रोने से पहले किसी को हसाना सीखो और मरने से पहले खुलकर जीना एक खुशाल जीवन जीना है तो ये बाते याद रखना, जल्दी माफ कर दो, धीरे धीरे विश्वास करो, प्यार सच्चा करो, जोर से हसो, और किसी के चहरे पर मुस्कुराहट लाने का मौका कभी न छोड़ो दो बातों में पक्के रहिए, इमान के और जुबान के, दो चीजों से बचकर रहिए, जगड़े से और मुकदमे से, दो चीजों को कभी न भूलिए, भगवान का नाम और दूसरों का सम्मान, दो चीजों का ध्यान रखिए, कहिए वह जो सच्चा हो, और करिए वह जो अच् परिवार से बड़ा कोई धन नहीं, पिता से बड़ा कोई सलहकार नहीं, मा से बड़ी कोई छाम नहीं भाई से बड़ा कोई भागिदार नहीं, बहन से बड़ी कोई शुबचिंतक नहीं, पत्ति से बड़ा कोई दोस्त नहीं, परिवार के बिना कोई जीवन नहीं सैयम हमारे चरित्र की कीमत बढ़ाता है परंतु मित्र और परिवार हमारे जीवन की कीमत बढ़ाते है हमारे जीवन के दो प्रबल शत्रू क्रोध और चिंता है क्रोध से विवेक का नाश होता है तो चिंता से मनोबल का क्रोज से शांती का नाश होता है तो चिंता से सौंधर्य का सेव करनी है तो घड़ी मत देखो प्रसाद लेना है तो स्वाद मत देखो सत्संग सुनना है तो जगह मत देखो भलाई करनी है तो स्वार्थ मत देखो समर्पन करना है तो दिल देखो दिवाग मत देखो और रहमत पानी है तो हर इंसान में ईश्वर को देखो जो आपके पास है जिसका आपके लिए कोई मुल्य नहीं वो किसी जरूरत मन के लिए मुल्यवान हो सकता है आपके पास जो है उसकी इज़त करना सीखिए क्या पता, उसे पाने के लिए कोई रोज तडपता हो जो लोग तुम्हारी बुराई करते हैं, वो सदैव करेंगे, करते ही रहेंगे चाहे तुम अच्छा करो या बुरा, इसलिए शांत रहेकर कर्म करते रहो निंदा से मत घबराओ, निंदा उसी की होती है जो जिन्दा है, मरने के बाद तो सिर्फ तारीफ होती है सुखी जीवन की प्रार्थना करने के बजाए, प्रार्थना शक्ति को पाने के लिए किया करो, जो तुम्हे एक मुश्किल जीवन को सहन करने की शमता दे अपने कर्मों में अपने आपको पूरी तरह से समर्पित कर दो जिस काम को तुम शुब और उचित समझो उसे खुल कर करो पूर्ण समर्पन से करो चाहे वो भक्ती हो विद्यार्जन हो साधना हो सेवा हो तप हो तपस्या हो दोस्ती हो ग्रस्ती हो या फेर प्रेम हो जो भी करो पूर्ण तन्म्यता से करो कडवी गोलियां चबाई नहीं जाती निगली जाती हैं उसी प्रकार जीवन में अपमान असफलता धोके जैसी कडवी बातों को सीधे गटक जाओ उन्हें चबाते रहोगे अर्था सदय उन्हें याद करते रहोगे तो जीवन कडवा ही होगा पैसा तो सब कमाते हैं दुआएं भी कमाओ दुआ वहां काम आती है जहां पैसा काम नहीं आता जो अच्छा लगता है उसे गोर से मत देखो संभव है कि उसमें कोई अच्छा ही नजर आ जाए दुखी रहना हो तो हर किसी में कमियां खोजो और प्रसंद रहना हो तो हर किसी में गुण खोजो कुएं का पानी सब फसलों को एक समान मिलता है परन्तु फिर भी करेला करवा गन्ना मीठा और इमली खट्टी होती है ये दोश पानी का नहीं है बीज का है ठीक वैसे ही सभी मनुष्य एक समान है परंतु उन पर असर संसकारों कपड़ता है जो उचित हो वही करो जैसे आनंद के लिए उचित है मधुर संगी खाने के लिए गम, पीने के लिए क्रोध, निगलने के लिए अपमान, व्यहवार के लिए नीते, लेने के लिए ग्यान, देने के लिए दान, जीतने के लिए प्रेम, धारन करने के लिए धैर, त्रप्ती के लिए संतोष, त्यागने के लिए लोब, करने के लिए सेवा, प्र रखने के लिए इर्षा च्छोड़ने के लिए मोहो। रखने के लिए इज़त और बोलने के लिए सथ्य ना तुम अपनेों आपको गलें लगा सकते हो नाही तुम अपने कंधों पर सर रखकर रो सकते हो। एक दूसरे के लिए जीने का नाम ही जिन्दगी है, इसलिए वक्त दो उन्हें, जो तुम्हें चाहते हैं, दिल से सबका खयाल रखना, पर अपना भी खयाल रखना, हमेशा मुस्कुराते रहना, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए झाटे लिए ऑऔर mitigate साथी बशाने, छो तुम्हें अपना भी जागाधना, हिए हमेशा बड़ का दो चाट यजर मक्त द विए AH जटेश भी